Hi everyone, this is Kiran. Welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हरे भरे कबाब की रेसिपी। सर्दियों में कबाब बहुत पसंद किए जाते हैं और अभी मटर भी काफ़ी आ रही है मार्केट में, तो इसीलिए आज मैं ये रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कबाब बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप फ्रेश मटर। आप फ्रोज़न भी ले सकते हैं, पर अभी मटर का सीज़न चल रहा है तो फ्रेश मटर ही इस्तेमाल करना चाहिए। अब इसमें ऐड करेंगे हम हाफ़ कप वाटर। कम ही पानी में इसे हमें बॉईल करना है। हाफ़ टी स्पून शुगर, इससे मटर का कलर थोड़ा ठीक रहता है। और अब इसे हम बॉईल कर लेंगे। ये एक सीटी में ही बॉईल हो जाएगी। और यहाँ एक बोल में मैंने ले लिए हैं चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू, जिन्हें मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। मटर बॉईल हो चुकी है और उसमें से आधी मटर को मैंने यहाँ मिक्सर जार में शिफ्ट कर लिया है। और अब इसे हम दरदरा पीस लेंगे। तो लीजिए, मटर पीस चुकी है और अब इस मिक्सचर को हम आलू वाले मिक्सचर में मिक्स कर देंगे। इसी तरह हम मटर का दूसरा लॉट भी पीस कर आलू में मिक्स कर देंगे। अब मैं सेम मिक्सर जार ले रही हूँ और इसमें ऐड करेंगे पालक। मैंने एक मुट्ठी पालक को अच्छे से बॉईल कर लिया था पहले और ठंडा होने के बाद उसे स्क्वीज़ करके उसका पूरी तरह से पानी मैंने रिमूव कर दिया था। तो इसे हम मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करेंगे और अब इसमें हम ऐड करेंगे चार हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे मैंने तीन चार पीसेस में कट कर लिया है। और अब इन्हें हम पीस लेंगे। अब इस मिक्सचर को हम मटर आलू वाले मिक्सचर के साथ ऐड कर देंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे three table spoon bread crumbs और डेढ़ टी स्पून हम इसमें ऐड करेंगे salt. Half tea spoon add करेंगे अमचूर पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, one and half tea spoon हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला, वन टीस्पून ही इसमें हम ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर, ये ऑप्शनल है। अब इसमें हम थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती ऐड करेंगे और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे भुना हुआ ज़ीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून। और अब इसे हम अच्छे से मिक्स करके इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। तो डो हमारा रेडी है और अब इसके हम कबाब बनाएंगे। इस तरह से आप कबाब बनाइए, जितना हो सके इसे स्मूथ कर दीजिए। इसी तरह हम सभी कबाब रेडी कर लेंगे। यहाँ मैंने स्लरी रेडी करके रखी हुई है। इसमें वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और वन टेबल स्पून मैदा इस्तेमाल किया है और पानी मिला के इसकी स्लरी रेडी कर ली है। इस तरह पतली स्लरी आपको रेडी करनी है, गाढ़ी नहीं। और प्लेट में मैंने ब्रेड क्रम्स लिए हुए हैं। अब हम कबाब को पहले स्लरी में और फिर ब्रेड क्रम्स से कोट करेंगे। इसी तरह हम सभी कबाब रेडी कर लेंगे।
यहाँ मैंने कुछ कबाबों को ब्रेड क्रम और स्लरी से कोट नहीं किया है, इन्हें हम ऐसे ही फ्राई करेंगे। पहले हम बिना ब्रेड क्रम और स्लरी वाले कबाब्स को फ्राई करेंगे। जब तक हम नॉर्मल कबाब्स को फ्राई कर रहे हैं, तब तक हम ब्रेड क्रम्स कोटेड कबाब को फ्रिज में रेस्ट करने के लिए रख देंगे, लगभग 10 से 15 मिनट के लिए। तो फ्राई करने के लिए यहाँ मैंने एक ऑयल गरम कर लिया है, हम सेलो फ्राई करने वाले हैं। इन्हें थोड़ा केयरफुली फ्राई करना होता है, क्योंकि इनमें स्लरी और ब्रेड क्रम्स का इस्तेमाल नहीं किया है तो इनके टूटने का डर रहता है। अच्छे से दोनों तरफ से हम गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो कबाब को एयर फ्रायर में फ्राई कर सकते हैं। तो लीजिए कबाब फ्राई हो चुके हैं, इन्हें हम एक साइड निकाल लेंगे। यहाँ मैंने फ्रिज से कबाब निकाल लिए हैं और अब इन कबाब को हम हल्के हाथ से थोड़ा प्रेस करेंगे और एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स को रिमूव कर देंगे। तो लीजिए हमारे कबाब तलने के लिए रेडी हैं। उसके लिए यहाँ मैंने दूसरी कढ़ाई ले ली है, इसमें तेल गरम कर लिया है। तेल गरम होने पर हम इसमें कबाब डाल देंगे। अच्छे से दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, अब इन्हें हम रिमूव कर लेंगे। तो लीजिए हमारे कबाब बनकर रेडी हैं सभी तरह के। ये कबाब बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा लजीज होते हैं। इन कबाब्स को आप हरी चटनी के साथ एंजॉय कीजिए। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी अगली रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye.